बगवान के सेवक हैं फीछे चलने वाले आदमी होते हैं जब कहीं कुछ नहीं होता है थमी को बगवान लगाते हैं सेवक कासी प्रयाग के मथ्य सिमरादनाथ थां यहां अर्धनारी स्वर के रूप में बिराजते हैं बावा सिमरादनाथ इसी सिमरादनाथ थां में आज नंगे पाउं पहुँचे प्रमुखुद्योगपती दानबीर और धर्मबीर के रूप में बिख्षा निखलेश मिस्र ददा बावा सिमरादनाथ की नगरी में प्रमुखुद्योगपती पंडित निखलेश मिस्र ददा ने जब बाबा सिमरादनाथ को चांदी का छत्र चड़ाया तो अस्थानी गर्मान ने लोगों के साथ साथ खूद संकट मोचन महाबीर भी इस अदभूत पल के बने साच्छी बाबा सिमरादनाथ की धाम में चांदी के छत्र का पूजन करने के साथ साथ पंडित निखलेश मिस्र ने दान भी किया धर्म के साथ दान की उनकी अनूठी परंपरा उनका अनूठा इतिहास यहां भी दिखा द्योताओं में प्रथम पूज गर्बत की आराधना के साथ उद्योपती पंडित निखलेश मिस्र दता पूचे नंदी के पास आओ पूजन करने के पास सीधा रुख किया बाबा सिमराधनात के गर्बग्रिय में जहां अर्थ नारी स्वर स्वरूप में बिराज़ते हैं महादेव भूत भावन इस समय में बाबा सिमराधनात की नगरी में मौजूद हैं गर्बग्रिय में ये आप लाइब तस्वीरे देख रहे हैं पंडित निखलेश मिस्र दता प्रमु खुद्योग पती और समाज सेवी बाबा सिमराधनात का यहां पूजन से पहले सुनान कर रहे हैं मधूदे सीगी तैही समेत तमाम पतातों से उन्होंने बाबा सिमराधनात का अभी सेख से पूर्व स्नान कर आया हैं लाइब तस्वीरों में देख सकते हैं कि प्रमु कुद्योग पती एक सिवक के ताउर पे किस रूप में नजरा रहे हैं और आप रूतरा अभी सेख दे प्रूद्रा विशेग के बाद पंडित निखिलेश मिश्रित ददा ने ज्यानपूर के निसाथ पाल्टी के इवा विधायक विपुल दूबे के साथ बाबा सिमराधनात को चांदी का शहत्र चड़ाया प्रमु खुद्योगपती और समासिवी पंडित निखिलेश मिश्र ददा के बारे में क्या बोले ज्यानपूर के इवा विधायक विपुल दूबे सुनिए दादा ने आज छत्र लगवाया है महादेव की सस्थान पर और आणी का इतिहासी का स्थान दहा है वैसे भी दानवीर धर्मवीर तो हई हैं क्या कहेंगे दादा के बारे में और हमारा पूरा छेत्र सौभाग्यसाली है कि आप जैसे दानवीर धर्मवीर और सनातन धर्म की रच्छा के लिए हमेशा आप ततपर हैं तयार हैं इसके लिए हमारा पूरा छेत्र आपका आजीवन आभारी रहेगा रिणी रहेगा और आपके ही दान-पु 노मय से आपके ही पिया कलाप से वाले भी मंदिर में जेड़ोद्वार का काम कराया गया था , बाबा सिमराजनास की तपव अस्तहली पर और उसी करम में उसी कड ी में आज बाबा सिमराजनास को और उपर छत्र ढाल करके उनको च्छाया देने का का और उसी तरीके से पूरे छेत्र पर बाबा सिवराजनाद की क्रिपा बनी रहे यही वसकाना है। दादा इतिहासिकार आपके द्वारा महादेव किस नगरी में हुआ है क्या कहेंगे। लेकिन एक बात और है कि वो आपी से करवा रहे हैं यह सवभागे। माता पीता स्वरूप सिव सक्ति के सिवक के रूप में बिख्यात तान दिन निखिलेश मिसर के बारे में क्या बोले लोग सुनिए। प्राण पुरुस, धर्म के तक तक पुत्र दान भी निखिलेश मिसराजी द्वारा इसके पुर्वों में इस जनपद में अन्यन्य जनपद में एतिहासिक मंदिरों का उनर निर्मान कराया जा चुका है। बही आरुन जी ने बताया कि कड़े मानी पूर से लेके अम्मा चंडिका तक मेरी जनकारी में लगभग 25 ऐसे मंदिर हैं जिनका ज्योणों द्वार इनके द्वारा कराया गया। आज उसी क्रम में इनके द्वारा बाबा सिमराध हिनाद को चांदी का छत्र चढ़ाया जा रहा है इस एतिहासिक मौके पर हम भक्त जनों की उपस्चिती भुले नाद की किरपा है। जगापुर गाओं के निकलेश मिस्राजी जो आध्या पताद मिस्राजी के लड़के हैं। हम लोगों के जानकारी में कमस्रम तसों मंदिर कड़े मानी पूर्टे लेते हुए, गोपी जंतुर्गा मंदिर से लेते हुए, चन्रिका माई के हाम को लेते हुए, आज यहां सिम्राद बाबा के छत्र लगवाने से ले करते हुए ऐसे इस जनपद के लिए बहुत गवरों की बात है कि इस जनपद में इस बलाक जगापुर गाओं में ऐसे दान बीर, ऐसे दान दाता को भगवान ने पैदा किया है, ऐसे दान बीर के बारे में मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पाद तो कोई सब्द नहीं है, जो चीज अभी हम हम लोग ग को देखने के मियर रहा है उनके कारियों को अपने आँक से देख रहे हैं दादा के बारे में बहुत कुछ कहने की जोड़ नहीं है, पूरा जनपत जानता ही है, दादा के साथ तो मैं हाई स्कूल उंतर से साधर पढ़ा हूँ, दादा की मनों 32 जनता की सेवा, अत्वा देवताओं के प्रति समर्पित भाव से उनकी सेवा, उसको ये मानते हैं कि प्र प्रिमानी की मत किया या जहां भी छब लगवा रहा हैं चंडिका धाम में जहां भी किया, मैं कहता हूँ आप ऐसा करतें के ना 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 ऐसा मत कहिए